वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फते है शबद प्यारी संगत जी आज असी कोज टियूक मातर शबद बारे जानन दी निमानी जी कोशिश करांगे मलोक दी देही पंच पूतां दी बणी होई है ते उना पंजा विच्चूं एक पूत तात अकाश है अते अकाश दा गौन जीवदे सरीर विच एक ग्यान इंद्रा है जिस दा नाम कान कही दा है इना कना दुवारा जो असी सुन देहां अते जीवदा दुवारा बचन बोल देहां उस दा नाम शब्द है दो शब्द नाम ब्रामदा है क्योंके वहिगरू शब्द या ओंकार शब्द या राम नाम शब्द सब वहिगरू ब्रामदे वाचकहन इसे करके शब्द नाम ब्रामदा है शब्द दो तरादा है एक आहत ते एक अनाहत है आहत ओह शब्द जो हात करन नाल अरथात जो दो वस्तुआं दे मिलन दा फटन तो हुंदा है इसनु कन्ना दे परदे सुन दे हन ते वायू दौरा एक गती करदा है वायू सुन सथानी अनहत तो बिना एहे शब्द सुनाई नहीं देंदा इहे देस काल नमित वाली रचना दा शब्द है दूसरा अनाहत शब्द ओह है जो हत दा मुथाज नहीं जिस दे सर्वन ले वायू आद किसे तात्दी लोड नहीं है और जो कन आद इंद्रियां करके सुने जान दा मुथाज भी नहीं है अते जो देस काल नमित तों परे है शब्द नाम वाहिगरू दे सिम्रन दावी है ते एहो ही शब्द मन दी कलियान करने वाला है बिलावल राग विच पहले पात्षा फरमोंगी है एक शब्द मेरे प्राण बस्त है बाहुड जन्म ना आवा होर एक शब्द जित कथा वी चारी एहो ही शब्द वाजयां द्वारा पंजी ठाई हो के वाज़दा है ते फेर किर्तन दी तुनी द्वारा एक रास हो जानदा है जैसे गुरू जी दा वाग है पंजे शब्द वज्जे मात गुर्मत वडपागी अनहद वज्जेया वाहिगरू शब्द जित्थे ब्रहम रूप है जित्थे संसार दी कला नू तारदा है अर्थात करदा है अर्थात राचदा है उस कला तार कार विच अर्थात शब्द ब्रहम रूप विच अनाहद दा टकाना है जैसे गुरू जी ने अनांद सह्व दी बानी विच दस्या है वाजे पंच शब्द तित कारस पागय कारस पागय शब्द वाजे कला जित कार तारिया अर्थात जिस कार जिस मंडल विच वाहे गुरू निरा कार ने कला तार्न कीती है उस कारविच इस अनाहद नाददा थाओं है होर थे नहीं है कला तारंदा मंडल ओ अंकार है जो एकंकार ते दुई दे मंडल दे विचकार है पाव केवल इना है कि वाहिगुरु जद स्रिष्टी रचन वेडे फुरने नूपर काशदा है ओ हो शब्द अनाहद है सो ओ से शब्द दे जपन दा उपदेश गुरु जी ने दिता है एहो ही शब्द जद वाज़यां विच वाज़दा है जो के पांज तरादे वाज़े हन ताँ पनजयां रूपां विच वाज़दा वया इके प्रकार दी तु नहीं देंदा है इसे करके पंच रूप ते एक रूप भी ओहो ही शब्द है जिस दी बाबत बानी विच बहुत जगा पाठ आया है पंच शब्द तुन अनह दवाजी हम कहर साजन आई होर विवाहु होआ सोब सेती पंच शब्दी आया होर थां फरमोंदेखन एको शब्द सचा नी सान पूरे गुरते जाने जान सिरी रागविच पहले पाठशा भी फरमोंदेखन सत संगत कैसी जानी है जित्थै एको नाम वकानी है एको नाम हुकम है नानक साथगुर दिया बुजाए जियो एक देखेया एक मन्नेया एको सुनेया सरवन सरोत सिखो हो शब्द पेयारे हो जनम मरन की टेक मुख उजल सदा सुखी नानक सिमरत एक होर एको शब्द एको प्रब वरते सब एक सते उतपत चलाए नानक गुर्मक मेल मेलाए गुर्मक हर हर जाए रलाए सो गुरु जी ने उस एक शब्द जाप करंदा उपदेश देता है जिमें गुजरी की वारविच तीजे पात्षा तानगुरु अमरदास महराज जी फरमोंदे हन वाहो वाहो गुर्सिक नित सब करो गुर्पूरे वाहो पावे नानक वाहो वाहो जो मानचित करे तिस जम कंकर नेड न आवे सो एह वाही गुर्पूरु शब्द ही गुर्सिक्षा दा शरूमनी मंतर है इसी वास्ते पावी गुर्पूर दास जी ने मी अपनी बानी विच मंतर दा निरने कीता है पावी सहभ जी भरमोंदे हन वाही गुर्पूरु गुर्मंतर है जाप हो मैं खोई गुरु जीदा परमाण वाहो वाहो करती रसना शब्द सुहाई फिर चवते पादशा भरमोंदे हन वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे जीओ सेवक कैपर पूर जुग जुग वाह गुरु तेरा सब सदका सो वाहे गुरु दा सिमरन सानू हर वक्त करना चाहिदा है ताही असी कलियान दी पराबती कर सकदे हैं इत्थे भी पगत जी ने एक बड़ा हिसोना सुन्दर उचारन करके बैंत लिखिया है वो लिख दे हम शब्द शब्द दी लखता करोन वाड़ा शब्द वाहे गुरु नाल मिलाउन वाड़ा शब्द नाल होई दुनिया सारी परगट शब्द जगदे काम चलोन वाड़ा शब्द प्रेम प्यार बदाउन वाड़ा शब्द प्रेम प्यार बदाउन वाड़ा शब्द निमर्ता पाव सिखोन वाड़ा बिना शब्द तों पगतना ग्यान होवे, निसफल जाए बंदा जग आउन वाड़ा, वाहिगुरु जी का खलसा वाहिगुरु जी की फते है। बिना वाहिगुरु जी का खलसा वाहिगुरु जी का खलसा वाहिगुरु जी की फते है।